Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, अगर आपके सामने सैमसंग डबल डोर रेफ्रिजरेटर हो, वहाँ पे क्या है cooling की प्रॉब्लम है, तब हम उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर जो है इसमें जो प्रॉब्लम आई थी, इसके ऊपर आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा आइस है, इस वजह से ये दिक्कत आ रही है। डाउन पार्ट में तो बिल्कुल ही cooling नहीं हो रही और अप पार्ट में भी वैसी cooling नहीं हो रही जैसी होना चाहिए। तो इसके एपरेटर पर बहुत ज़्यादा आइस है, आइस जब आती है तो वहाँ पे cooling की प्रॉब्लम होती है। आइस बिल्कुल ऊपर परत जम गई, इसके एपरेटर पे चारों साइड परत जम गई है और इसकी डक में भी परत है आइस की। और बैक साइड भी ट्रेन ट्रे जो होती है, ट्रेन ट्रे जहाँ पे होता है पानी निकलता है, वो वहाँ पे भी पानी नहीं आ रहा है। तब आप इसके सामने, अगर आपके सामने ये फॉल्ट आ रहा है तब आप उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको चेकआउट करना है कि इसका जो फ़ैन मोटर है वो प्रॉपर तरीके से रन कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है फ़ैन मोटर जो होता है उसका वायर कट जाता है या फिर फ़ैन मोटर जो होता है उसका फ़ैन ब्लेड रुक जाता है जब आइस जमती है, या फिर फ़ैन ब्लेड जो होता है वायर से भी रुक जाता है, या फिर फ़ैन ब्लेड की वाइंडिंग ख़राब हो जाती है तब ये दिक्कत आती है। फ़ैन मोटर जो होता है उसकी मतलब वाइंडिंग ख़राब हो जाती है तब ये दिक्कत आती है। तो आपको क्या है स्टेप बाय स्टेप इसको चेकआउट करना है। इसका जैक प्रॉपर होना चाहिए, वायर कट नहीं होना चाहिए और फ़ैन ब्लेड किसी से टच ना हो, जिससे कि मोटर अगर चलती है तो उसका फ़ैन ब्लेड अगर टच होगा तो वो रुक जाएगी और वो प्रॉपर तरीके से एयर को सर्कुलेट नहीं करेगी। तो आपको क्या है फ़ैन मोटर को चेकआउट कर लेना है। उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि अगर वहाँ पे आइस फिर भी जम रही, आइस बहुत ज़्यादा जम रही, तो आपको देख लेना है कि उसका जो हीटर होता है।
तो एक आपको हीटर कैसे चेक करते हैं ये भी मैं आपको अभी बता दूंगा, ठीक है। तो ये जो आप एक समझ रहे हैं, एक इस, इस साइड है हीटर का और दूसरा इस साइड पॉइंट है, ठीक है। इन दोनों पॉइंट को करना है, एक इस पॉइंट पर रखना है, दूसरी उस वाले पॉइंट पर रखना है। उसके बाद क्या है, मीटर में जो क्वांटिटी क्वांटिटी की रेंज पे मीटर को सेट कर देना है। उसके बाद मीटर में एक अलार्म का साउंड आएगा, ठीक है। अगर अलार्म का साउंड आता है तो इस कंडीशन में आपका जो हीटर होता है वो एकदम प्रॉपर तरीके से वर्क करता है, हीटर एकदम ठीक होता है, ठीक है। अगर अलार्म का साउंड नहीं आता है तो उस कंडीशन में क्या होता है, आपका हीटर ख़राब होता है, ठीक है, ख़राब हो जाता है। इसी वजह से वहाँ पे कंटिन्यूटी का साउंड नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, बस इस मीटर को क्वांटिटी की रेंज पे सेट कर देना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद आप हीटर क्वांटिटी की रेंज पे सेट कर देंगे, उसके बाद आप हीटर को चेक कर सकते हैं। मैं आपको मतलब पास से दिखा रहा हूँ और उसके बाद मैं इन दोनों वाले पॉइंट पे लगाता हूँ, ठीक है। आप देख रहे हैं इस समय जो हीटर है हमारा एकदम रनिंग कंडीशन में।
अगर आपका हीटर ठीक है और क्वांटिटी दिखा रहा है और इस कंडीशन में आपका हीटर ठीक है तो अच्छा है। और दूसरा तरीका ये है, आप 220 वोल्ट देख के भी चेकआउट कर सकते हैं हीटर को। जो non inverter double door refrigerator है उनके आप हीटर 220 वोल्ट पे चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपका हीटर ठीक है उसके बाद भी ये क्या है दिक्कत आ रही है, आइस बहुत ज़्यादा मतलब वहाँ पे जम जाती है, तो आप टाइमर को चेकआउट कर लें। अगर आपका टाइमर फॉल्टी होगा, टाइमर क्या होता है कभी-कभी दो साउंड आते हैं उसमें, जैसे आप जब घुमाएंगे उसको तो दो साउंड आते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है, अगर वहाँ पे साउंड नहीं आ रहा और कंटिन्यू टाइमर ही घूमता रहता है तो इस कंडीशन में आपका क्या है कंप्रेसर कंटिन्यू चलेगा और वहाँ पे बिल्कुल ही आपका हीटर ऑन नहीं होगा, इस वजह से भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा आइस जम जाएगी। उसके बाद आपको चेकआउट करना है आपका जो सेंसर होता है एनटीसी सेंसर, जो ड्रायर फिल्टर होता है एपोरेटर का, उसके जस्ट पास में लगा होता है। तो इस सेंसर को आप देख लें, अगर ये आपका सेंसर शॉर्ट हो जाता है या फिर सेंसर का जो जैक है प्रॉपर नहीं अटैच होता है तब ये दिक्कत आती है। सेंसर जब cooling को सेंस नहीं करेगा तब वहाँ पे ओवर आइस जमना स्टार्ट हो जाएगी, आइस बहुत ज़्यादा जमेगी, आइस जो है बिल्कुल इतनी ज़्यादा जम जाएगी कि आपका जो डाउन पार्ट वाला पोर्शन है वहाँ पे cooling बिल्कुल नहीं करेगा। डाउन पार्ट में बिल्कुल ही cooling नहीं होगी और अप पार्ट में जो cooling होगी वो फ्रीज़र के अंदर रहेगी और इतनी cooling नहीं होगी वहाँ पे। तो आपको क्या है एनटीसी सेंसर होते हैं, इनको आपको चेकआउट कर लेना है। और अगर आपका एलजी का है तो वहाँ पे क्या है वायुमंडल फ्यूज होगा, तो आप वायुमंडल फ्यूज को चेकआउट कर लें, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है अगर वायुमंडल फ्यूज सेंस नहीं करेगा तब ये दिक्कत आती है। बट डिफरेंट इतना है कि कुछ जो डबल डोर रेफ्रिजरेटर वहाँ पे क्या है एनटीसी सेंसर दिया जाता है, और वरना उसमें जो सैमसंग के नहीं होते हैं उनमें जैसे एलजी है वहाँ पे क्या है वायुमंडल फ्यूज़ का यूज़ होता है। तो आप काम वही करते हैं, सेम वही है, सब कुछ वैसा ही है, ठीक है। तो बस इतना है कि उसमें एनटीसी सेंसर है और उसमें वायुमंडल फ्यूज़ है, तो आप इन दोनों को चेकआउट कर लें कि वो फॉल्टी तो नहीं है। अगर ये cooling को सेंस नहीं करेंगे तब वहाँ पे क्या होगा, आपका जो फ्रिज है वो cooling बहुत ज़्यादा आइस जम जाएगी और पूरी डक में आइस स्टार्ट हो जाएगी जमना। फिर उसके बाद क्या है नीचे cooling नहीं होगी। आपको स्टेप बाय स्टेप ये सारी चीज़ चेकआउट कर लेना है। सबसे पहले आपको चेकआउट करना है आपका जो फ़ैन में फ़ैन है, फ़ैन मोटर, फ़ैन मोटर देख लें, उसके बाद आप हीटर को देख लें और एनटीसी सेंसर को देख लें, अगर वायुमंडल फ्यूज है उसको देख लें, और उसके बाद आपको टाइमर को चेकआउट कर लेना चाहिए। ये सारी चीज़ स्टेप बाय स्टेप आपको चेकआउट कर लेना। अगर ये सब कुछ ठीक है उसके बाद भी वहाँ पे आइस बहुत ज़्यादा जम रही है, आइस बहुत ज़्यादा आ रही है, डाउन पार्ट में बिल्कुल cooling नहीं हो रही, अप पार्ट में भी वो वाली cooling नहीं हो रही, तो आपको क्या करना है, आपको चेकआउट करना है कि आपका जो फ्रिज है, डबल डोर रेफ्रिजरेटर है, वहाँ पे क्या है कहीं से चोकिंग की प्रॉब्लम है। अगर चोकिंग की प्रॉब्लम एपोरेटर में होगी तो एक साइड बहुत ज़्यादा आइस जमेगी और cooling बिल्कुल नहीं होगी। अगर आपका ड्रायर से चोक है या फिर कैपिलरी ट्यूब चोक है तब भी वहाँ पे दिक्कत यही होगी कि वो cooling नहीं करेगा। तो आप स्टेप बाय स्टेप इसको चेकआउट कर लें कि आपका सिस्टम कहीं से चोक नहीं होना चाहिए, तो इस कंडीशन में ही cooling वहाँ पे बिल्कुल ही नहीं होगी। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.